Abhyaskul classes में आपका स्वागत है। हमारे नेक्स्ट दो से तीन एग्जांपल्स नॉर्मल सब ग्रुप्स पे डिपेंड करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है नॉर्मल सब ग्रुप की डेफिनेशन समझना। शुरुआत करते हैं नॉर्मल सब ग्रुप की डेफिनेशन के साथ। तो नॉर्मल सब ग्रुप आपके पास क्या होती है? इसे इनवेरिएंट सब ग्रुप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इनवेरिएंट सब ग्रुप भी बोलते हैं। अगर आपके पास G कोई सब G कोई ग्रुप है और H आपके पास इसका कोई सब ग्रुप है, H को हम नॉर्मल सब ग्रुप कहेंगे अगर H into G equal to G into H हो जाए। मतलब अगर आपके पास लेफ्ट कोसेट राइट कोसेट के इक्वल हो जाए, इन that that case हम कहते हैं कि आपके पास जो सब ग्रुप है वो नॉर्मल है। G कहाँ से बिलोंग कर रहे हैं? G बिलोंग करेगा आपके पास ग्रुप G से। अगर जो लेफ्ट कोसेट है वो राइट कोसेट के इक्वल हो जाए उस केस में हम कहते हैं, ठीक है। तो clearly G and E are always normal subgroups of G। ये ट्रिवियल सब ग्रुप्स हैं, नॉर्मल सब ग्रुप्स ई खुद और G खुद, ये दोनों डेफिनेटली नॉर्मल सब ग्रुप्स बनेंगे ही बनेंगे। नेक्स्ट है, अगर H एक नॉर्मल सब ग्रुप है G में, then we also sometimes say that H is normal in G। तो हम प्रॉपर पूरा वर्ड ना लिखते हुए सिर्फ इतना बोल देते हैं कि H नॉर्मल है G में। और सिंपल ग्रुप किसे कहते हैं? एक ग्रुप G है जिसमें कोई भी नॉर्मल सब ग्रुप ना हो, नॉन ट्रिवियल नॉर्मल सब ग्रुप ना हो। देखो कोई भी ग्रुप G अगर आपके पास गिवन है उसमें दो नॉर्मल सब ग्रुप डेफिनेटली होंगे, एक तो G और एक आइडेंटिटी खुद। अगर किसी ग्रुप में इन दोनों के अलावा कोई भी नॉर्मल सब ग्रुप ना हो उस केस में हम बोलते हैं कि आपके पास वो सिंपल ग्रुप है। नेक्स्ट, अगर आपके पास गिवन है कि जैसे कोई ग्रुप G गिवन है, G गिवन है, H गिवन है, H सब ग्रुप गिवन है, आपको ये चेक करना है कि जो H है वो नॉर्मल इन G है या नहीं है। चेक क्या करना है कि H जो है वो नॉर्मल सब ग्रुप G में है या नहीं है। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले एक एलिमेंट G लोगे, G का, कैपिटल G ग्रुप का, इसका इनवर्स कंसिडर करोगे, ये भी बिलोंग करेगा G से, और एक H लोगे जो बिलोंग करेगा H से। आप इन तीनों का प्रोडक्ट देखोगे, G inverse H into G। अगर इन तीनों का प्रोडक्ट आपके पास बिलोंग करेगा H से, किसका, G इनवर्स H G का प्रोडक्ट बिलोंग करेगा H से, उस केस में हम बोलेंगे कि H जो सब ग्रुप है वो नॉर्मल सब ग्रुप है। तो ये क्राइटेरिया हो गया नॉर्मल सब ग्रुप को चेक करने का। एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट देखते हैं जो आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा गया है। तो रिजल्ट क्या आपके पास कि गिवन है कि show that every subgroup of an abelian group is normal. इसमें आपके पास गिवन क्या है, गिवन है कि आपके पास G एक ग्रुप है, G एक abelian group है। abelian group होने का मतलब क्या है कि अगर आपके पास कोई भी दो एलिमेंट्स हैं एक्स वाई, तो वो वाई एक्स के इक्वल होगा for all x y belong to G।
तो abelian group गिवन है। सेकंड आपके पास गिवन है कि H कोई सब ग्रुप है, H कोई सब ग्रुप है G का, ठीक है। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमें शो करना है कि H जो है वो नॉर्मल है G में, जो H है वो नॉर्मल है G में, H is normal in G, हमें ये शो करना है। तो शो करने के लिए हमें क्या शो करना पड़ेगा? हमें H G G H के इक्वल शो करना है। जो एच जी होगा उसमें एलिमेंट्स किस फॉर्म के होंगे? उसमें एलिमेंट्स होंगे एच जी फॉर्म के, सच दैट H बिलोंग करेगा कैपिटल H से, ठीक है। बेसिकली जो ये आपके पास कोसेट है इसके एलिमेंट्स किस फॉर्म के होते हैं? एच जी फॉर्म के, सच दैट जो ये वाला H है वो आपके पास कैपिटल H से बिलोंग कर रहा है। हमें पता है, क्या पता है कि G आपके पास गिवन है कि G abelian group है। अगर abelian group है तो हमारे पास एच जी को हम कैसे लिख सकते हैं? जी एच की फॉर्म में लिख सकते हैं, सच दैट H बिलोंग करेगा कैपिटल H से। अब बेसिकली ये किसके एलिमेंट्स है? ये आपके पास जी एच के एलिमेंट्स है। जी एच जो कोसेट या ग्रुप होगा उसे हम इस फॉर्म में लिखेंगे, इस फॉर्म में। तो फाइनली आपके पास क्या आ गया? Hence H G equal to G H. H G किसके इक्वल आ गया? जी एच के इक्वल आ गया। देयरफॉर, देयरफॉर क्या हो गया आपके पास कि H is a normal subgroup of G। तो H आपके पास H is normal subgroup of normal subgroup of G, तो H normal subgroup बन गया। नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करने के लिए आपको दो क्राइटेरियाज हैं, या तो आप एच जी को जी एच के इक्वल शो कर दो, ठीक है। सेकंड क्राइटेरिया है आप G inverse H G belong करवा दो कैपिटल H से। अगर इन दोनों में से कुछ भी प्रूफ करते हो तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो H है वो नॉर्मल इन G हो जाएगा। H क्या होगा, नॉर्मल इन G।